अगर आप इस भ्रम में हैं कि आपके शहर की कानून व्यवस्था बहुत अच्छी है, आपका शहर राज्य के दूसरे शहरों से ज़्यादा सुरक्षित है, तो आप बिल्कुल गलतफहमी में हो। जी हाँ, नेशनल क्राइम इंडेक्स के मुताबिक अगर आप अपने शहर को कभी क्राइम इंडेक्स में ढूंढने निकलेंगे तो पहले दूसरे पायदान पर आना तो दूर, अगर आप गुनाह और जुर्म के मामले में अपने शहर को फहरिस्त में मौजूद आखिरी शहरों की सूची में ढूंढना शुरू करेंगे तो उम्मीद है शहर का नाम जल्द नज़र आ जाएगा। लेकिन अगर इस गलतफहमी में आप हो कि आपका शहर कानून व्यवस्था के मामले में बहुत ऊपर है तो भूल जाइए। देश में जितने भी शहर मौजूद हैं उनमें amravati शहर कानून व्यवस्था के मामले में लचर प्रदर्शन करने के मामले में ज़रूर देश के कुछ टॉप शहरों में आ सकता है, लेकिन कानून व्यवस्था को पालने के मामले में बिल्कुल भी नहीं। Amravati शहर में arms act, cyber crime, murder, फिरौती व चोरी, इन सभी घटनाओं का होना आम है। इस बीच राहत की खबर यह है कि महिलाओं के खिलाफ होने वाले संगीन अपराधों में Amravati शहर अच्छा प्रदर्शन करता हुआ नजर आता है, लेकिन कानून को संयोजने में यह शहर कहीं पिछड़ सा गया है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर गुणवंतवान अधिकारियों की कमी है, लेकिन शायद इस शहर की रूपरेखा ही कुछ ऐसी बन चुकी है कि अपराधीकरण का केंद्र अब Amravati शहर बनता जा रहा है। बीते 3 से 4 पुलिस आयुक्तों ने इस बात की भरपूर कोशिश की कि किसी तरह Amravati की कानून व्यवस्था को काबू में किया जाए, Amravati के बढ़ते हुए आपराधिक रिकॉर्ड को रोका जाए, लेकिन वह सभी इन सब को करने में नाकाम हुए। शायद Amravati की शहर की आबोहवा में कुछ ऐसा घुल सा गया है कि लोग यहाँ पर अब गुनाह करने से हिचकिचाते नहीं हैं, और शायद यही वजह है कि कानून का सम्मान करने के मामले में शहर पिछड़ता हुआ नजर आता है।